इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले बीपीसीएल के बारे में, जिसने कि क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स अनाउंस कर दी हैं। सारी डिटेल्स करोड़ में डिस्कस करेंगे, कंसोलिडेटेड नंबर्स क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है, क्वार्टर टू की है, देन दिसंबर 2021 की डिटेल्स है, जो कि कंपनी का पिछले साल का क्वार्टर थ्री था। टोटल इनकम की अगर हम बात करें तो ईयरली बेसिस पे one lakh eighteen thousand crore से बढ़ के one lakh thirty three thousand crore पे आ गई और क्वार्टर बेसिस पे one lakh twenty eight thousand crore से बढ़ के one lakh thirty three thousand crore पे आ गई। तो Q on Q plus Y on Y basis दोनों जगह कंपनी की इनकम हमें इस बार बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। बात करते हैं कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की, तो one lakh thirty one thousand crore के क्वार्टर थ्री में रहे, one lakh twenty nine thousand crore के क्वार्टर टू में, one lakh fourteen thousand crore के करीबन के दिसंबर 2021 में। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी है, सेम कंपनी के खर्चे भी क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन टैक्स की एडजस्टमेंट होती, फिर आता है हमारा प्रॉफिट फॉर द पीरियड की कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको सारे अपडेट्स एकदम टाइमली मिलते रहें। तो ईयरली प्रॉफिट्स की बात करें तो 2758 करोड़ का प्रॉफिट दिसंबर 2021 में था, जो कि इस बार कम होकर 1747 करोड़ पे आ गया। तो ईयरली बेसिस पे कंपनी के प्रॉफिट्स काफ़ी हद तक गिर चुके हैं। क्वार्टर बेसिस की बात करें तो क्वार्टर टू में कंपनी को 338 करोड़ के लॉसेज हुए थे, जो कि इस बार 1747 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो क्यू वन क्यू बेसिस पे काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस आप बोल सकते हैं, बट ईयरली बेसिस पे एक हमें गिरावट देखने को इस बार मिल रही है। सेम रिफ्लेक्शन आपको कंपनी के अर्निंग पर शेयर में देखने को मिलेगा। ईयरली प्रॉफिट्स गिरे तो ईपीएस भी 12.96 से कम होकर 8.20 पे आ गया और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट बढ़े हैं। क्वार्टर टू में कंपनी को 1.59 का नेगेटिव का ईपीएस था, जो कि इस बार पॉजिटिव का 8.20 पे आ गया, क्योंकि कंपनी लॉस से निकल के इस बार प्रॉफिट में आ चुकी। तो ओवरऑल क्वार्टरली परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रही है, but year on year basis पे हमें गिरावट देखने को मिल रही है। सेल्स ग्रोथ की अगर हम बात करें दोस्तों फिस्कल परफॉर्मेंस की, तो क्वार्टर बेसिस पे गिरावट है, but year on year basis पे सेल्स परफॉर्मेंस में काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल देखते हैं दोस्तों मार्केट का क्या रिएक्शन रहता है और डिविडेंड की फिलहाल हमें कोई भी अनाउंसमेंट देखने को इस बार नहीं मिल रही है। तो आपके पास बीपीसीएल के कितने शेयर्स है, आपने कितने में खरीदारी कर रखी है, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।